अध्यक्ष महोदय और सभी सम्मानित सदस्य, सबसे पहले तो मैं यहाँ सदन में जानकारी देना चाहूंगा कि जो सिरसा के अंदर 5 दिन बलदेव सिंह सिरसा जी का अनशन चला देशद्रोह के मुकदमों के खिलाफ और हमारे 5 साथियों की रिहाई के खिलाफ, वहां 5 दिन अनशन और 6 दिन आंदोलन चला। और ये आंदोलन की ताकत है कि सिरसा साहब का अनशन और वो पूरा आंदोलन सफल हुआ, आई गई। और हमारे सभी की जवाब देना चाहिए कि एमएसपी कितने प्रतिशत किसानों को मिलती है। एमएसपी ना मिलने के कारण हिंदुस्तान के किसानों को 45 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। 10 लाख करोड़ रुपए सरकार टोटल कुल कर्जा किसान के ऊपर 10 लाख करोड़ रुपए का है। मैं हरियाणा का अगर उदाहरण दूं, क्योंकि पंजाब और हरियाणा मंडी व्यवस्था में सबसे मौजूद है, सबसे मजबूत है, इसीलिए आंदोलन की चिंगारी पंजाब और हरियाणा से उठी। हरियाणा में जो अभी गेहूं की खरीद हुई, इसमें 4 जिलों की मंडियों को तोड़ दिया गया। हमारे यहाँ कैथल है, जींद है, सोनीपत है और फतेहाबाद है। जबकि सरकार दावे कर रही है कि मंडियां मजबूत होंगी। हम हरियाणा में बीजेपी वालों को जाकर के दिखा सकते हैं कि 4 जिलों की मंडियों को बगैर कानून लागू हुए खा चुके हैं और वहां पर अडानी के साइलोज शुरू कर दिए गए हैं। यानी कि सीधे तौर पर अगर हम बात करें, जो मोदी जी का जब जिक्र आता था तब हम कहते थे कि भाई ये तो इसको कोई संतान नहीं है, परिवारवाद से बहुत परेशान है। आज हिंदुस्तान की जनता ये कह रही है कि मोदी जी अपने दत्तक पुत्रों का मोह छोड़ दो, अडानी अंबानी के लिए मोह छोड़ दो, ये पुत्र मोह आपको ले डूबेंगे, आरएसएस को ले डूबेंगे, बीजेपी को ले डूबेंगे, आपका सुपड़ा साफ हो जाएगा, आप इतिहास में चले जाएंगे, आपका कोई नाम लेने वाला नहीं रहेगा। अगर हम बात करें, मैं अंत में, क्योंकि ये पूरी तरह से किसान बेचते वक्त मरेगा, ग्राहक खरीदते वक्त मरेगा, जमीनों के ऊपर कंपनियों के कब्जे हो जाएंगे, कोर्ट के दरवाजे हमारे लिए बंद हो जाएंगे, भूख का व्यापार होगा, रोटी तिजोरी में बंद होगी। और ये कानून कहीं ना कहीं लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरा है। और आज पूरी दुनिया हमारी तरफ देख रही है। 200 किसानों की किसान संसद ने मोदी सरकार की चूल्हे हिला दी है, जो एक ऐतिहासिक कदम इस आंदोलन का है। साथियों, अगर यही किसान 2000 हुए, यही 20,000 हुए, यही 2 लाख हुए और यही 2 करोड़ हुए, तो हम देश के प्रधानमंत्री को बताना चाहते हैं, या तो कानून वापसी ले लीजिए, नहीं तो आंदोलन चलेगा, लेकिन आपकी सरकार सत्ता में नहीं रहेगी। ये लिख करके ले लीजिए, आप प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे इस देश के, ये तख्त उजड़ जाएंगे। अंत में साथियों, मेरा यही निवेदन है कि ये केवल नेतृत्व किसान कर रहा, अब ये आंदोलन जन जन का आंदोलन है और जो आंदोलनकारी किसान है वो बधाई के पात्र है पूरी दुनिया का ऐतिहासिक आंदोलन चलाने के लिए, और हम उनका पुरजोर समर्थन करते हैं और पूरी ताकत के साथ आप सबसे भी ये निवेदन करते हैं कि संयुक्त किसान मोर्चा ने देश के मतदाताओं की ओर से, देश के मतदाताओं की ओर से पीपल्स व्हीप जारी किया है। जो सदन का सदस्य ये बात संसद कान खोल करके सुन ले, अगर हम संसद बनाना जानते हैं तो संसद बिगाड़ना भी जानते हैं, हम सांसद बनाना जानते हैं तो कुर्सियों से उतार करके मिट्टी में मिलाना भी जानते हैं। ये देश की जनता, हम इस देश के मालिक हैं। तो मेरा निवेदन है सदन के सभी सदस्य सदन के Kisan Andolan का समर्थन करें और जब तक सदन को ना चलने दें, जब तक 3 काले कानूनों की वापसी ना हो और एमएसपी के कानून पर बात ना हो, जो सांसद हमारा समर्थन नहीं करेगा वो दोबारा कभी इस बड़ी पंचायत की चौखट का दरवाजा नहीं देख पाएगा। वो हमारे से एफिडेविट लिखवा करके ले ले। बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं अंत में स्पीकर महोदय का और जो हमारे शहीद किसान हैं, मैं विशेष रूप से उनको नमन करता हूं। और एक अंतिम लाइन ये बोलना चाहता हूं, हमें खालिस्तानी से लेकर के मवाली तक कहा गया है, हम इस देश के अन्नदाता हैं। मोदी जी और बीजेपी वालों कान खोल करके सुन लो।
इनका भी पक्ष जान लेते हैं। ये क्या इन कानूनों के बारे में कहते हैं? एपीएमसी मंडियां जो एक्ट बनाया इन्होंने, इनके बारे में ये भी अपना बयान करे कि इन्होंने क्यों किसानों पर यह कानून थोपा।
सदन में विराजमान सारे मेंबर पार्लियामेंट और हमारे स्पीकर साहब, सभी को नमन करता हूं जी। बताना चाहता हूं एपीएमसी क्यों लेके आए, क्योंकि कभी आप तो गए नहीं होगे अमेरिका। अमेरिका ने आज से 6, 7, 6, 7, 70 साल पहले एपीएमसी वहां पे अबॉलिश की थी। वहां पे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आई थी, वहां पे किसान खुशहाल हो गया। किसान किसानी, जो किसान पहले जिसके पास 2, 4, 10 एकड़ थे, आज वहां पे सिर्फ वही किसान है जिसके पास 400 या 500 एकड़ है। अगर ऐसे कानून लेके आएंगे तो आपको खुशहाली की तरफ हम लेके जाएंगे। दूसरी बात, पहले मेरी बात सुनिए। जो कॉन्ट्रैक्ट एपी ओपन मंडी, अगर ओपन मंडी होगी, अगर ओपन मंडी होगी, बात सुनने का बात सुनिए, बैठिए। अगर ओपन मंडी होगी, ओपन मंडी में आपको बेनिफिट क्या होगा? अभी आप एपीएमसी में जाते हो, आपको टैक्स देना पड़ता है।
बैठिए बैठिए, आराम से बात सुनिए, बैठिए बैठिए,
अगर आपको टैक्स देना पड़ता है 6, 7, 8%, जो बीच वाले बिचौलिए लेते हैं, अगर वो बिचौलिए टैक्स लेंगे, अगर टैक्स लेंगे, अगर ओपन मंडी आई वहां पे टैक्स नहीं देना पड़ेगा, सीधी क्रॉप आप कर सकते हो। मैं निवेदन करता हूं, बैठिए, आप बैठिए, कृपा करके बैठिए, सदन की कार्रवाई को चलने दीजिए।
माहौल को शांत रखिए, माहौल को शांत रखिए, बिल्कुल बैठिए। अगर मंत्री जी अपना पक्ष स्पष्ट ना कर पाए तो ये इस्तीफा भी देंगे, इनसे इस्तीफा भी लेंगे। शांत रहिए,
मुझे 2 मिनट सुनने का प्रयास कीजिए, मुझे 2 मिनट सुनने का प्रयास कीजिए।
इनको इस्तीफा देना पड़ेगा।
अगर आप नहीं सहमत हुए तो मैं सदन में,
कृषि मंत्री जी, साथियों, सभी संसद सदस्यों को मेरी बेनती है कि बैठने का कष्ट करें, ये कोई मर्यादा नहीं है संसद की। प्लीज आप अपनी सीट ग्रहण करें। और आपको जो चेयर की तरफ से इन्फॉर्म किया जाता है कि आज कृषि मंत्री जी आपके एक भी प्रश्न का संतुष्टिजनक जो उत्तर नहीं दे सके। बार बार शर्मसार उनको होना पड़ा, आप शेम शेम के नारे लगाते रहे। ये मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूं, शर्म के मारे कृषि मंत्री ने इस्तीफा दे दिया है। ये आपकी सबसे बड़ी जीत है।
धन्यवाद मंत्री जी।
मैं बताना चाहता हूं जी, मैं भी एक किसान हूं।
बस जी, इस्तीफा दे दिया आपने, आपने तो इस्तीफा दे दिया,
इस्तीफा मैं अनाउंस तो कर दूं इस्तीफा।
कर दो जी।
मैं किसानों के रुख के आगे झुक गया हूं जी, और मैं अपने पद से इस्तीफा देता हूं। किसान मजदूर एकता, किसान मजदूर एकता, किसान मजदूर एकता। मैं अपने पद से इस्तीफा देता हूं, अपने पद से इस्तीफा देता हूं। स्वीकार करो, स्वीकार करो। आज मुझे पता चला कि किसान को क्या दिक्कत थी, क्या कुछ था, मुझे पता चल गया। मैं आपकी आंख में आंखें डालकर बात नहीं कर सकता था, पर अभी मैं आपके साथ आके बैठूंगा। मैं भी एक किसान का बेटा हूं, इस्तीफा दे रहा हूं आपसे अपने पद से। धन्यवाद।
धन्यवाद। कृषि मंत्री जी ने इस्तीफा दे दिया, किसानों के हक में उनके साथ बैठ गए। 11 बार चर्चा हुई थी विज्ञान भवन में, और इसी कृषि मंत्री जी ने बोला था कानूनों में हम शोध कर देते हैं, इनको रिपील नहीं करेंगे। तो अब इनको रिपील भी करने पड़ेंगे। किसानों की ताकत के आगे इनको झुकना पड़ा, सरकार भी झुकेगी।
अगला सदस्य राहुल राज MP से, उनके बाद सतनाम सिंह साहनी पंजाब से। 2:30 बजे होगा।
हेलो। माननीय सभापति जी, मुझे समय देने के लिए मैं आपका आभारी हूँ। आपके माध्यम से माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं सदन के सामने कुछ बात रखना चाहता हूँ। अध्यक्ष जी, मैं आपका अटेंशन चाहूंगा, आपका संरक्षण। कृषि कानून लागू हुए उसके महीने भर के अंदर हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मॉडल एक्ट मंडी का बना दिया। उसके बाद मध्य प्रदेश की 70% मंडियां, जैसे कहते हैं कि वेंटिलेटर पे चली जाती है, उस पर चली गई, क्योंकि ये बात उसमें साफ साफ लिखी थी कि प्राइवेट मंडी में कोई टैक्स नहीं लगेगा और सरकारी मंडी में टैक्स लगेगा। तो सारे व्यापारी अपने हिसाब से, क्योंकि आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, खरीदी चालू हो गई और सरकारी मंडी को कोई टैक्स नहीं मिला। नतीजा ये था माननीय अध्यक्ष जी कि कृषि विभाग के जो कर्मचारी मंडी के होते हैं उनको सड़कों पर उतरना पड़ा, क्योंकि कृषि मंडी में जो टैक्स आता है उसके माध्यम से उन व्यापार कर्मचारियों को तनख्वाह मिलती है। उनके बच्चे भूख से बिलखते रहे। कोरोना काल में उनकी 4-4 महीने की तनख्वाह नहीं मिली। माननीय अध्यक्ष जी, मैं आपके संज्ञान में ये बात भी लाना चाहता हूँ कि जब ये कृषि कानून लागू हुए तो जब गर्मी का समय था पिछले कोरोना काल में, मध्य प्रदेश में बहुतायत में ग्रीष्मकालीन मूंग की फसल ली जाती है। एक दाना ग्रीष्मकालीन मूंग का सरकारी समर्थन मूल्य पर नहीं खरीदा गया। मक्का का एक दाना सरकारी समर्थन मूल्य पर नहीं खरीदा, समर्थन मूल्य पर नहीं खरीदा गया। इसके कारण माननीय अध्यक्ष जी, मध्य प्रदेश के किसानों को कोरोना काल में बहुत घाटा हुआ। इसके बाद माननीय अध्यक्ष जी, ये बात भी किसी से छुपी नहीं है कि मध्य प्रदेश में समर्थन मूल्य पर अगर गेहूं की खरीदी ना हो तो उसके अतिरिक्त कहीं भी समर्थन मूल्य पर कोई व्यापारी नहीं खरीदता है। व्यापारी सारे मिलकर गैंग बना लेते हैं, सभी भाई भतीजा होते हैं, एक दूसरे के रिश्तेदार होते हैं, अपने बच्चे बीवियों के नाम पर रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं और मिलकर जब खरीदने जाते हैं तो पहले से मन बना के आते हैं कि आज की बोली यहाँ से तय होगी। हमने कई बार माननीय अध्यक्ष जी मुख्यमंत्री को यह संज्ञान में लाया कि सदन जो समर्थन मूल्य की तय सीमा है जो आपने तय करी है, बोली उससे चालू, मंडी में बोली समर्थन मूल्य से चालू नहीं होती। बहुत बड़ा राज्य है सोयाबीन उत्पादन में। पिछले 3 वर्षों से माननीय अध्यक्ष जी अतिवृष्टि के कारण हमारे मध्य प्रदेश में फसल बर्बाद हो रही है, लेकिन 2-2 साल में फसल बीमा की किस्तें मिलती है जो प्रधानमंत्री फसल बीमा का जिसका शोर किया जाता है, और अतिवृष्टि का मुआवजा 1.5-1.5 साल तक एक एक किस्त नहीं डाली जाती है। इसके कारण आज मध्य प्रदेश में सोयाबीन का बीज, माननीय अध्यक्ष जी मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ, 9,500 से 10,000 रुपए प्रति क्विंटल मिल रहा है। और ऐसे में सरकार जो बीज देती है बीज निगम के माध्यम से, वो भी कभी कभी अंकुरित नहीं होते, तो किसान को दोहरी मार पड़ती है। और जब ये बात माननीय अध्यक्ष जी सदन के सामने रखी जाती है और माननीय प्रधानमंत्री जी को बताई जाती है, कृषि मंत्री जी को बताई जाती है, क्योंकि वो मध्य प्रदेश से है, तो वो कह देते हैं कि किसान कोई और फसल लगा ले। इस तरह के हल्के बयान कृषि मंत्री जी के द्वारा दिए जाते हैं।